हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आपका सेल्फ रिपेयर GURUJI। दोस्तों बहुत लोग कमेंट में पूछ रहे थे, आ, मैंने एक दो वीडियोस बनाया था 2T engine oil के ऊपर, तो बहुत लोग नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ रहे थे कि ये जो टू स्ट्रोक इंजन में जो RX hundred, Rajdoot, Max hundred, Suzuki Samurai, ये सब जो टू स्ट्रोक लेजेंडरी Motorcycle है, इसमें ये जो 2T engine oil पड़ता था ये अब उनके टाउन में नहीं मिल रहा है, तो ये अब कहाँ से मिलेगा। तो दोस्तों बहुत लोग ये कहते हैं कि उसमें डायरेक्टली Engine Oil ही डाल देते हैं फोर स्ट्रोक वाला। दोस्तों वो दूसरा चीज़ होता है, ये दूसरा चीज़ होता है। अगर आप, आ, वो वाला Engine Oil डालेंगे फोर स्ट्रोक वाला डायरेक्टली पेट्रोल में मिक्स करके, तो उससे बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा आपको स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा, तो उसको आप भूल के भी मत डालिए। रही बात कि अगर ये 2T engine oil अगर मिलेगा ही नहीं मार्केट में तो आप डालेंगे कैसे। तो दोस्तों ये जो 2T engine oil है, पहले तो ऐसा था कि रोड पे बहुत सारे टू स्ट्रोक Motorcycle, Scooter और वो जो ऑटो थी पहले मार्केट में बहुत ज़्यादा था, बट अब जैसे जैसे पॉल्यूशन नॉर्म्स हो रहा है तो सारा वो बंद हो गया। और जो ऑटो है पहले उसमें जो था तो उसमें भी अब सीएनजी ये सब का आ गया है, तो गवर्नमेंट सब टू स्ट्रोक ऑटो को हटा रही है, डीजल भी हट रहा है, तो वो तो बात ही अलग है। बट रहा बात टू स्ट्रोक इंजन का, तो दोस्तों two stroke Motorcycle, Scooter, auto ये सब हट सकता है, but two stroke engine, two stroke engine आज भी काम में आता है और रोड पे काम नहीं आएगा। Scooter और Motorcycle में ये यूज़ नहीं होगा, व्हीकल्स में यूज़ नहीं होगा, बट आज भी जितने भी एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट हैं, most of the agricultural equipment जैसे कि स्प्रेयर हुआ, उसके बाद आपका ग्रास कटर हुआ, ट्री कटर हुआ, चेन सो हुआ, उसमें आज भी टू स्ट्रोक इंजन यूज़ होता है। और उसके बाद आपको मैरीन, अ, जो भी व्हीकल्स होता है, बोट्स में टू स्ट्रोक इंजन यूज़ होता है, क्योंकि ये जो टू स्ट्रोक इंजन है इसका अपना ही एक एडवांटेज है, इसको कभी भी फोर स्ट्रोक इंजन से आप रिप्लेस नहीं कर सकते हैं। एक तो बहुत रिलायबल होता है, जो फोर स्ट्रोक होता है उसमें आपका वाल्व्स होता है, आपका, अ, पिस्टन में दो रिंग्स रहता है, ऑयल रिंग्स एक्स्ट्रा, उसके बाद आपका चेन का आवाज़ आने लगता है, बहुत सारा प्रॉब्लम होता है। प्लस पावर भी उतना नहीं होता है जितना एक टू स्ट्रोक का पावर होता है। तो जहाँ भी आपको लाइट वेट चाहिए, अब जैसे स्प्रेयर है तो आप कंधे पे एक हेवी इंजन को नहीं लाद सकते हैं, तो वहाँ पे टू स्ट्रोक बहुत ही बेनिफिशियल होता है। तो इसका यूज़ ईयर्स एंड ईयर्स तक होता रहेगा। ऐसा नहीं है कि टू स्ट्रोक इंजन आज Motorcycle और Scooter में यूज़ नहीं हो रहा है तो ये हट ही जाएगा, नहीं, ये ईयर्स एंड ईयर्स इसका यूज़ होगा ही होगा। तो आपको पेट्रोल पंप पे नहीं मिलेगा ये, क्योंकि अब रोड पे व्हीकल्स है नहीं तो पेट्रोल पंप वाला भी भाई क्यों रखेगा। बट अगर आप अपने, अ, सिटी के, अ, कोई डीलर के पास जाएंगे, एचपी का जो डीलर है आपका, भारत पेट्रोलियम, वहाँ पे अगर आप जा कर के पूछेंगे तो वहाँ पे ये आपको मिलेगा ही मिलेगा। और अगर नहीं मिल रहा है कहीं भी तो आप कोई विलेज साइड में जाइएगा तो वहाँ अभी भी मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ पे एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट में यूज़ होता ही होता है। और सपोज़ ये छोटा वाला पाउच नहीं मिल रहा है तो आप एक बॉटल ले लीजिए। जनरली जिसके पास एग्रीकल्चर इक्विपमेंट होता है वो बड़ा वाला बॉटल हाफ लीटर में आता है, वन लीटर में आता है, वो रखता है, वो पेट्रोल में मिक्स कर करके यूज़ किया जाता है। और मुझे भी मेरे टाउन में भी ये नहीं मिल रहा था, तो देखिए मैंने ला करके रखा हुआ है। तो ये सब अब पॉल्यूशन नॉर्म्स ऐसा हो गया है कि अब इसको मतलब दिक्कत हो जाता है रोड पे चलाना, बट कभी-कभी अगर शौक से चलाना है तो थोड़ा बहुत आपको मैनेज करना पड़ेगा। ये आप परचेज़ कर लीजिए एक बार, और जब भी मन करे तो आराम से इसको डाल करके आप चला सकते हैं। एक पाउच लेकर के जाइए इस तरह का, और पेट्रोल पंप पे जब आप पेट्रोल डलवाइए तो इसको मिक्स कर दीजिए। और बहुत लोगों को पता नहीं होता है कि ये है क्या एक्चुअली, तो वो लोग बड़ा स्ट्रेंज वे में देखते हैं कि भाई क्या डाल रहा है पेट्रोल के टंकी में। तो कोई टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि जो लीजेंडरी मोटरसाइकिल्स है, आज भी आप लोगों के पास R X hundred, S D ये सारा होगा, तो आप लोग को मन करता होगा चलाने के लिए, और चलाने का मन करेगा भी। ये सब मोटरसाइकिल्स ही इतना अच्छा था, तो टेंशन मत लीजिए, ईयर्स एंड ईयर्स तक ये मिलेगा 2T engine oil, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और फोर स्ट्रोक वाला आप मत डालिए, क्योंकि वो इंजन के लिए भी सही नहीं है और इन्वायरमेंट के लिए भी सही नहीं है। वो बहुत ही ज़्यादा पॉल्यूशन क्रिएट करेगा और बहुत ही ज़्यादा स्टार्टिंग प्रॉब्लम रहेगा। मॉर्निंग को स्टार्ट होने से रहा आपका इंजन, फिर से आप स्पार्क प्लग ओपन करेंगे, उसको क्लीन करेंगे, लगाएंगे, तभी जा कर के स्टार्ट होगा। पूरा स्पार्क प्लग को गंदा कर देता है वो। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये छोटा सा नॉलेज आपको अच्छा लगा होगा, खासकर उनको जिनके पास आज भी टू स्ट्रोक इंजन है। तो आप इस तरह से मैनेज कर सकते हैं, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो दोस्तों प्लीज़ को लाइक किया, अपने दोस्तों में शेयर किया, चैनल को सब्सक्राइब किया, साथ में उस बेल आइकन को प्रेस किया, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सकें। And at last thank you, thank you for watching. और मैं रात में यहाँ पे आया हुआ था तो मैंने सोचा कि एक वीडियो बना लेता हूँ। बहुत क्वेश्चन रहा था तो मैं माफ़ी चाहूँगा कि मतलब लाइट का थोड़ा सा प्रॉब्लम है, फ्लैश लाइट में मैं वीडियो बना रहा हूँ। और ये राजदूत का क्या हुआ, तो दोस्तों ये राजदूत को अभी रेस्टोर करना है, बट इसमें प्रॉब्लम ये हुआ था कि एक दिन मैं बहुत अच्छे से इसको चला रहा था और वॉशिंग कराने के लिए मैं इसे ले गया था। तो वहाँ पे जो वॉशिंग करने वाला था उसको मैंने बोला कि भाई बीस रुपये एक्स्ट्रा ले लेना, बट अच्छे से वॉश करना। उसने इतना प्यार से किया कि कहाँ कहाँ इसके अंदर में पानी उसने डाल दिया कि अब इसमें करंट ही नहीं आ रहा है। तो पूरा मुझे इसका टैंक ये सब ओपन करके देखना पड़ेगा कि करंट का कहाँ से इशू आया है। यहाँ से इंजन से आता है, उसके बाद ऊपर में इसका इग्निशन कॉइल रहता है और देखना पड़ेगा तब जाके ये स्टार्ट होगा। अभी बहुत सारा काम था तो मैं दूसरे इंजन पे लगा हुआ था, तो उसके बाद इसे हम लोग स्टार्ट करेंगे।